जसी जसी तो ही नहीं पैदा हुई थे कोई दूसा चैरा नहीं है मेरे पास यह हमारी जसी है यह उसकी कोई हमशकन तुम ठीक टो हो जसी तो मैं सारी रात सो ही नहीं पाई ऐसे लग रहा है जैसे अब हर रात मुझे ना ना नीम ना चैन ना थीकी सांस मिलने वाली है मेडम अंदर आओ कुछ कचरा ले जाना थाओ यह थैली मुझे तो और थोई दर बाद आजाना मुझे तो यह सब कच्रा नहीं नजर आता जैसी यह गिफ्ट्स यह काज्स यह प्यारे से तौफे यह सब फेकने की नहीं याद रखने की चीज़ें इसमें कोई याद रखने वाली चीज नहीं है इसे मैं जतना जल्दी हटा दू उतना ही अच्छा होगा तौफे हटाए जा सकते हैं जसी यादे नहीं मैं हर याद को मिटा दूंगे ठीक है इन चीज़ों को तुम फेक भी दो पर इनसे जुरे दोस्ती के खुशी के या फिर दर्द की पल उन्हें उठाके इस थेले में बंद कर सकती हो हमेशा के लिए साफ कर सकती हो अपने दिल से उन्हें और इससे भी जरूरी सवाल यह है जसी कि क्या तुम सच में हैं सच में इन सब चीज़ों को गवाना चाहती हो क्योंकि एक बार यह चले गए तो फिर कभी नहीं मिलने वाले यह दोस्ती के रिष्टी अजीव होते हैं जसी इनका तालूक दिल से होता है पर जसी दिल तो हर इंसान के पास होता है उसके पास भी जिसने तुम्हारा दिल दुखाया तुम्हें चोट पहुंचाए इससे पहले कि तुम सब कुछ खत्म कर दो उसे भी तो एक मौका मिलना चाहिए अपनी बात कहने का तुम्हारे दिल की बात जानने का पता नहीं वो जानता भी है कि नहीं कि उसे तो कोई फरक ही नहीं पड़ता कि मैं क्या सूचती हूं या क्या महसूस करती हूं उसके लिए तो मैं जीती जागती जसी नहीं बल्कि इन खिलोनों की तरह एक चीज हूं जिसे बस चाह भी लगाकर अपना काम निकल वाया जाता है और तुमार्शा खतम हो जाने के बात किनारे पर कर दिया जाता है जसी गुद्वारिंग जसी जसी बिना पुरी बात जाने कि यादों को मत जाने देना के ओ है अर्मान तो है नंदिनी मुझे पता नहीं आप यहाँ पर नहीं मैं तुमारा इंजार कर रहे थी सैंपल्स मिल गए जिया लेकिन फिलहाल में सप्लाइस के साथ डील नी फाइनल करी कोई बात नहीं में अंजार कर लेती हूं लेकिन जल्दी कर लेना यह नहीं हो कि दील हाथ से निकल रहा है बिल्कल जसी चलो सी यू लेटा सिया बाई जसी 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 यह मजे फटाफट जिये बदाओ कि हमारे अपॉइंट्मिंट्स का है नए क्लाम जानवाले है गुलमाहर में मीटिंग है यह ज़िए और कितने बजी जसी तुम तुम ठीक तो ना कोई प्रॉब्ल्म जसी कही तुम्हे मेरा कोई पार्सल तुली मिले हाँ मिला और उस बैग में कुछ काट्स कुछ किफ्ट्स और वो लेटर हाँ हाँ सर उस बैग में उस बैग में वही सब चीज है थी जसी तुम इतनी आसानी से बेवकूफ बन जाओगी मुझे पते नहीं था बेवकूफ? देखो मुझे अच्छी तरीके से पतागा कि तुम मेरे सारे पार्सल शेक करके देती हो तुम मैरे भी सूचा क्यों आज मिस जसमीत वालया को बेवकूफ बनाए जाए तुम तुम तो यह सब एक मजाग था हंड़ेट पसें सेंट पसें मजाग जसे जसी जसी एक परड़ेग में तुम यहां बेटो ना बेटो आराम से बेटो जसी जसी एक एक मजाग था तुम आप ने जांते हैं इस मजाग ने पूरी जानी ले थी मुझे बिल्कुल ने बताता तुम इसने यह फस जाओगी अमें तुम जसी जी जो मैं बीटो नी जानती थी थीना की मैं असानी से तूट जाओगी मेरा मक्सद तुम्हे परिशान करना बिल्कुल नहीं तो मैं तो बस यूही थोड़ा से मुझे पहले से समझ लेना चाहिए था कि आप ऐसा करे नहीं सकते हूं कि यह मजां की हो सकता है तो अब तो तुम चीक हो ना? ठीक जो मुझे ऐसे लग रहा है मेरी सांसे जुगो महें थी वो लौ जाए है चाहिए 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 काकोबी कि वीटिंगे वजे किया है मैं अभी चेकर लेती हूं पाँ जाओ जाओ वेल? नहीं अभी मैं तयार नहीं हूं मेरा मतलब है अभी इसमें और चीज़ें ताल ली है अलो जसी आम शौर कि तुम भूल गई हो कि आज मिस जनिफा का अपॉइन्मेंट है अर्मान के साथ ना तो मैं इंपॉर्टन बातें भूलती हूं और ना ही मैं वक्त बरबात करती हूं अभी ग्यारा बजने में पांच मिनट बाकी हैं मिस जनिफा अप से मिलने आए मीटिंग के लिए तुमें काम करो उन्हें बोर्ड रूम में बठों मैं आता हूं अके अलो मैं मैं जस्मीत वाली हूं गुलमोर की फाइन सेड यानिकी ते फेमस जसी फेशन वल राइट वेमस तो पदानी लेकिन मैं खुद को गुलमोर का एक छोटा सा हिस्सा जरूर मानती हूं हाई और मैं हूं परी पैशन इंडूस्री का हिस्सा भी और किस्सा भी थांक्यू परी तो मैंने कॉन्फरेंस रूम में लेके जाओ मैं आपनी फाइल्स लेके आती हूं को पराइल्स आती हूं पराइब लाइल्स आती हूं वहाँ, भूर गूर कर भी मत देखो नजर लग जाएगी वैसे भी जिसकी लाइफ में ज़ादी के जोड़ा पहने के मौका नहीं आने वाला उसकी नजर तो और भी बुरी लगेगी आप में बिल्कुल थीक है मैरी सर्फ मेरे जैसे लोगों की नजर लग सकती है ए जैसी तुम मीटिंग में सप्लाइइस के लिस्पे ले आना तुम्हारे केबिन में, एक है? ये सर्फ हुहाँ हुहाँ हुआ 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 एक जोटा मगार एक खास तौफा एक बहुत ही खास दोस्त के लिए तुम्हारे लिए जैसी सिर्फ तुम्हारे लिए तो ये कुछ काड है जो मैने तेरी लिए तयार करके रखते हैं तो टाइम टाइम पर उसे देते रहे इसना को एक ची रूश्री सारी जरी यह स्वाइबान से लिए रहा है जैसी जैसी, ख्योड क्या हुआ तुम श्यूक रशाद रग रग यह अब प्रोब्म तुमने वो मेरा काट आप जो यह बढ़ा हो पर लगता है तुम्हें पसंद नहीं है था अच्छा था अरे अच्छा नहीं जैसी तुम्हें से भी जादा अच्छे के अगदार हो हुँ जैसी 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 चले आप चलिए मैं आते हूं आप चलिए मैं आते हूं आप जैसी सब कुछ ठीक है नहीं कुछ परी क्या है वीरू ऐसे क्यों चिला रहे हो जैसे तुम्हारी जान निकल रही है अरे जान मेरी नहीं जान तुम्हारी जा रही है मेरी जान क्यों जाएगी वो तुमने महीनों से कार की इंस्टॉल्मेंट भरी ना तो तुम्हारी कार लेने आए है लेकर जा रहे है जाओ बचा लो तिक्षिए थैंक्स करो जैसे कर देखी वैसे तो सब कुछ ठीक है लेकिन क्योंकि हम सारा पेमेंट कैश में कर रहे हैं तो हमें हैं डिसकाउंट तो मिलना ही जाहिए सारे मतिरेंट पे डिसकाउंट अँ सॉरी लेकनी मुम चे मही है इस नोट पाट आप बिसनस पॉलिशी अगे मैं आप ऐसा क्यों नहीं सोचती है अगर हम आपसे डिसकाउंट के बदले क्रेडित मांगते जो आपकी कंपनी पॉलिसी में अलरी है तो आपका सारा पेमेंट दो महीने के बाद होता और पेमेंट अगर दो महीने के बाद होता तो आपको दो महीने का इंट्रेस्स लॉस भी ह एक बार फिर अर्मान को अर्मान सर को जशी से फादा हुआ है ऐसे ही कामों के लिए तो जशी से जुटी दोस्ती की थी कि अब हुआ कि अब हाँ यह कुंदा आख मिलें यह कर दुद निश्वा शिल्गरा क्रें यह खुर। मेरी पुरृच्छ चलियें कि अच्छेलेशन्स अब इसके आगी पर क्या को जसी जसी यू सिर्सी आदर बेस्ट मैंने कुई अनोखी बाद तो नहीं किया मांट सहु बस अपना काम किया जसी तुमें क्या नोखी बाद शादि तुम भी नहीं जाती इस दील में कमाली कर बलकि मैं तो सोच रहा हूँ कि कि अच्छेल सब्सक्राइब करें के लिए कि इस दील को एक स्पेशिल तरीके से सेलेबरेट करूंगा एक सालेबरेट ? आपकरॉस, इंधाक्ट हम लॉरियल फैशन फियस्ता के बाद सिधे डिनर के जाएगे एक बहुती षैशल सिफ मेरे और तुमारे भीश पर तुम से मिलता अड़े से बाते फैशन फियस्तर के बाद शानदार डिनर पे लेके जाना और वही कोई अच्छा सा गिफ्ट विजे देना उसको और कुछ भी सेंडीज दा कहते ना यार खुश हो जाएगी हर बात साफ साफ मेरे सामने कि अपने अपने मतलब के लिए अपना काम निकलवानी के लिए मुझसे जूटी दोस्ती की और बेमानी हमदर्दी दिखाए अगर तुम्हें लगता है कि अपनी सस्ती बातों से तुम मुझसे अपना काम मनवाते रहोगे तो तुम्हें अपनी ये सोच बदलनी होगी पिछ जहां से कि राजी कैसी हो अरे गोजा कर राजा बोलो गोजा कर राजा वेसे हमारे मुंबई के महाराजा कैसे हैं कॉन तुमारा अर्मान सर और कौन सर एक जब एक मिनट क्या आप लाइन पर राज सर का फून है जसी तुम मेरी लाइन पर ट्रांसफर कर दो मैं यहीं से बात कर लेता हूं अर्मान कैसे चल रहा है वाई सब कुछ बिल्कुल की चल रहा है राज मैं मैं रात को लॉरेल फैशन फियस्ता में जा रहा हूं और मेरे साथ जसी भी जाई है वेरी गॉड वेरी गॉड वेरी गॉड उसके बाद हम लोग दिनर पर जा रहे हैं क्या बात है लेकिन मेरे घर को रेस्टाउन नहीं वाना ना प्लीज यार वाच्में से लेकर नेबर्स तग ये सोचते होंगे तो कौन सी एलिएं को आप लेकर आता है यार शुप रहे राज तुझे पता है ना कि जैसी ने वहां पर हाँ मुझे मालूम है उसे तुझे वहां पर अपनी कहानी बदाई थी कैसे उसके बॉइफरेंड ने उसको छोड़ा था अर्मान सार ने समीर की बात पी राट सार को बता दी सार अपसे एक रिग्वेस्ट है यह बात आप लीज किसी को मन बता ना राट सार को भी नहीं यह भी कोई कहने की बात है तुम बल्कु प्रुद मत करो यह बात सिर्थ तुम्हारे और मेरे पीच रहे मेरी किसी भी बात की इजाद में रखी किसी हाजास की कद्र नहीं कुछ में कुछ में नहीं जसी? जसी जल्दी चल, बिंदिया का रो हो कि बुरा हाल हू रह है हाँ हाँ, जल्दी चल तेहने टो सिर्व बदी का हाथ चुटा था अब तो सरसे चट भी अटने वाली है किस मिट्टी का मनाए वह आद मी रूबे मोग मेरी चोड़ों पच्छों का ख्याल भी नहीं रखा बिंद्या क्या हुआ देख प्लीज एसे रोमत ऐसे रोने से कुछ नहीं होगा अब तो कुछ भी करने से कुछ नहीं होगा बिंद्या प्लीज सारी मर्जात ही ऐसी होती है दोके बास दिल की जगा लगता है पत्थर है पत्थर आप ठीक कह रहे हैं रूबी माँ पर हम लड़कियों का दिल इतना नारम होता है हम करें भी तो क्या हम भी जवाब दे सकते हैं इंद का पत्थर से तुझे अगर अपने इस दोके बास पत्थी को सबग सिखाना है न अब बिंद्या तो रोने से कुछ नहीं होगा हस हस के उसी जला बलकि मैं तो कहते हूँ तो भी एक बोईफरिंट डून ले जिसे देखते ही तेरे उस पती की सारी हुशारी निकल जाएगी बिल्या सुन तो अगर उसे उसकी नीन से जगाना है न तो उसी जला समझी कोई भी मर्द ये बरदाश नहीं कर सकता कि उसे प्यार करने वाली किसी और को भी चाती है खुश है बिल्कुल बिंद्या तुझे उसका घमन तोड़ना होगा तुझे ये जताना होगा कि उससे भी ज़्यादा जरूरी आदमी तेरे जिंदगी में है और सुन ले एक बार उसका घमन तूट गया न तो समझ ले वो खुद तूट गया तुभी एक बॉइफ्रिंग डूण ले हस हस के उसी जलाओ एक बार उसका घमन तूट गया न तो समझ ले वो फुद तूट गया जसी एसी कोई ने जसी एसी कोई ने